नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका फिर से स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूवर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद में ये बेल आइकन दिखाई देगा, इसको भी क्लिक कर दें ताकि जब भी किसी भर्ती का कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, ये चैनल आपके लिए है और जो मित्र पहले से ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वे लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहला समाचार है CTET के एडमिट कार्ड को लेकर के। लिखा हुआ है कि CTET का जो एडमिट कार्ड है वो अगले हफ्ते से वेबसाइट पर अपलोड होंगे। आप लोगों को मालूम होगा कि इसकी जो परीक्षा है वो 7 जुलाई को होनी और जहां तक संभावना है कि इसका एडमिट कार्ड 15 जुलाई के आसपास आ जाएगा। लिखा हुआ है CBSE CTET जुलाई एग्जाम के लिए एडमिट कार्ड 15 जून के बाद कभी भी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर सकता है। CBSE CTET 2019 admit card जारी होने के बाद अभ्यर्थी अपना एडमिट कार्ड विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकेंगे। इसके बाद में अगली सूचना है, आंगनवाड़ी केंद्रों पर होंगी भर्तियां 1290 पदों पर। उत्तर प्रदेश में जितने भी आंगनवाड़ी केंद्र हैं अब उन पर भर्तियां पूरी करने की तैयारी है। अलग-अलग जिलों से ये भर्ती अलग-अलग निकलती है और ये सूचना है मुजफ्फरपुर की। लिखा हुआ है जिले में 1290 नए आंगनवाड़ी केंद्रों के लिए सेविका सहायिका के चयन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जुलाई तक इन केंद्रों के लिए भर्तियां हो जाएंगी। इसके तहत हर वार्ड की पंचायतों में आम सभा की जा रही है। सभा के दौरान कई जगह हंगामे भी हो रहे हैं। इससे निपटने के लिए जिला प्रोग्राम की डीपीओ ने सभी सीडीपीओ को आम सभा के दौरान पुलिस बल रखने, तो ये जानकारी है कि अब इस तरीके की जो भर्तियां हैं ये हर जिलों में होंगी। इस पर जो भर्तियों का आधार होता है वो एकेडमिक होता है। इसमें हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के नंबर जोड़े जाते हैं। अगर कोई महिला विधवा इत्यादि होती है या अनमैरिड होती है तो उसको ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती है। इसके बाद में कल उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक नोटिस जारी की है और बताया है कि अगर किसी ने परीक्षा में सेंध लगाई तो 3 साल बर्बाद होंगे। अलग-अलग जुर्म के लिए अलग-अलग इसमें प्रस्ताव है। लिखा हुआ है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की लिखित परीक्षाओं में नकल या दूसरे के स्थान पर परीक्षा देते पकड़े जाने पर अब वास्तविक अभ्यर्थी व मुन्ना भाई दोनों ही 3 साल तक किसी प्रतियोगी परीक्षा में शामिल नहीं हो सकेंगे। आयोग इसके लिए अन्य चयन आयोगों व संस्थाओं से सूचनाओं को साझा करेगा। वहीं नकल करने पर केस दर्ज कराने से लेकर दंडित करने की व्यवस्था की गई है। आयोग की परीक्षाओं में मुन्ना भाइयों के शामिल होने, नकल करने, कराने, ओएमआर सीट या प्रश्न पत्र परीक्षा केंद्र से लेकर भाग जाने जैसे मामले लगातार सामने आ रहे हैं। साफ निर्देशों के बावजूद ऐसे मामलों पर अंकुश नहीं लग पा रहा है। इसकी वजह से कई बार आयोग की परीक्षा व्यवस्था पर सवाल उठ चुके हैं। लिहाजा आयोग ने परीक्षाओं में अनुचित साधन के इस्तेमाल से लेकर के मुन्ना भाइयों के शामिल होने के मामलों में कड़ी कार्रवाई का फैसला किया है। आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री ने बृहस्पतिवार को इस संबंध में आदेश जारी किए। ये लिखा हुआ है कि किस कार्य के लिए कौन सी सजा मिलेगी। यहाँ पर लिखा है, अगर कोई मुन्ना भाई यानी कि दूसरी वास्तविक अभ्यर्थी के स्थान पर कोई दूसरा अभ्यर्थी परीक्षा देता है तब क्या होगा। वास्तविक अभ्यर्थी व उसके स्थान पर परीक्षा देने वालों को तीन वर्ष के लिए आयोग की सभी परीक्षाओं से वंचित कर दिया जाएगा। इसकी सूचना अन्य चयन आयोगों व संस्थाओं को भेजी जाएगी। फिर है जाली प्रवेश पत्र। अगर प्रवेश पत्र में किसी और की फोटो लगा दी जाती है, कोई और परीक्षा पत्र दे, परीक्षा देता है तो उसके लिए क्या होगा। नीचे लिखा है वास्तविक अभ्यर्थी उसके स्थान पर परीक्षा देने वालों को तीन साल के आयोग की सभी परीक्षाओं से वंचित कर दिया जाएगा और अन्य जितने भी चयन आयोग है उनको भी सूचना प्रदान की जाएगी। अगर कोई डिवाइस इत्यादि रखता है तब क्या किया जाएगा। प्रतिबंधित सामग्री रखने पर अभ्यर्थी को चेतावनी दी जाएगी और प्राप्त होने पर आयोग की सभी परीक्षाओं में एक साल तक बैठने पर रोक लगा दी जाएगी और अन्य जो चयन आयोग हैं, अन्य भर्ती बोर्ड है, उनको भी सूचना प्रदान की जाएगी कि ऐसे अभ्यर्थियों को परीक्षा में एक साल तक न बैठने दिया जाए। इसी तरीके से ओएमआर के लिए भी लिखा हुआ है। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तो लगातार इस तरीके के बदलाव कर रहा है, जैसे परीक्षा में वीडियोग्राफी कराना, फोटो खींचना, बायोमेट्रिक होना, लेकिन इतना ही पर्याप्त नहीं है। जब भ्रष्टाचार होता है तो भ्रष्टाचार करने वाले अधिकारियों के खिलाफ भी जवाबदेही तय हो, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो। इसकी भी इसकी भी गाइडलाइन जारी होनी चाहिए कि अगर किसी आयोग से, किसी भर्ती बोर्ड से पेपर आउट होता है या अंदर से कुछ गड़बड़ी की जाती है तो ऐसे अधिकारियों के खिलाफ क्या कार्रवाई होगी। अगर विद्यार्थी कुछ करते हैं तो भ्रष्टाचार इतने बड़े पैमाने पर नहीं होता है। दो या चार अभ्यर्थी किसी और की परीक्षा देते हैं या कुछ और चीज़ें होती हैं, लेकिन अगर कुछ अंदर से गड़बड़ी होती है तो वो बहुत बड़ी गड़बड़ी होती है और वो सबसे ज़्यादा खतरनाक होती है। नियम ये भी होना चाहिए कि किसी भर्ती बोर्ड से अगर पेपर आउट होता है तो उसके अध्यक्ष को इस्तीफा देना चाहिए या अध्यक्ष को जेल जाना जाना चाहिए। अगर पेपर आउट होता है या कुछ और घटना होती है तो परीक्षा नियंत्रक और अध्यक्ष और जितने भी कर्मचारी हैं उनके खिलाफ भी ठोस कार्रवाई हो, ठोस नियम बने। लेकिन कभी भी किसी भी अधिकारी के खिलाफ आज तक कुछ नहीं हुआ है और ना ही होता है। अगली सूचना है एनआईटी व ट्रिपल आईटी में 16 से काउंसलिंग के लिए पंजीकरण। लिखा है देश के 23 भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थानों यानी कि triple IT, Indian Institute of Information Technology, इकतीस राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थानों एनआईटी और सरकारी संस्थानों में प्रवेश के लिए 16 जून को काउंसलिंग के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू होगी। ऐसा माना जा रहा है कि 14 जून को JEE ADVANCE के रिजल्ट में सफल अभ्यर्थी आईआईटी में प्रवेश लेंगे तो वहीं असफल अभ्यर्थी एनआईटी एवं ट्रिपल आईटी में काउंसलिंग करवाएंगे। एनआईटी ट्रिपल आईटी के प्रवेश के लिए गठित joint seat allocation authority JoSAA 16 जून से काउंसलिंग के लिए विंडो ओपन करेगी। JEE ADVANCE की जो बात हो रही है, 14 जून को लगभग आज 10 बजे ये परिणाम जारी हो जाएगा। इसमें लिखा है कि joint entrance examination JEE advance जिसके द्वारा आईआईटी इत्यादि में एडमिशन होता है, पहले होता है जेईई मेंस, उसके बाद में होता है JEE ADVANCE.
इसका जो परिणाम है लिखा है वो शुक्रवार को 14 जून को जारी होंगे। Indian Institute of Technology Roorkee नतीजे जारी करेगा और परिणाम की घोषणा सुबह 10 बजे के आसपास हो सकती है और जो इसकी आधिकारिक वेबसाइट है वहां पर ये परिणाम जारी होंगे। अगली सूचना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अब काम करना शुरू कर दिया है और परिणाम भी लगातार जारी हो रहे हैं। सीधी भर्तियों के परिणाम जारी होने के बाद में कल लिखित परीक्षा का परिणाम जारी हुआ। पीसीएसजे का लिखा है पीसीएसजे मेंस में अठारह सौ सत्तासी अभ्यर्थी सफल। पीसीएसजे जो 2018 की मुख्य परीक्षा में अठारह सौ सत्तासी अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बृहस्पतिवार को पीसीएसजे मेंस का परिणाम जारी कर दिया है और इसके एक सप्ताह बाद इंटरव्यू शुरू कर दिया जाएगा। और अगली खबर भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। लिखा है यूपीपीएससी में जुलाई से दिखेंगे बदलाव। जुलाई से, से क्यों दिखेंगे बदलाव, उसका ये रीज़न है कि जुलाई में बहुत सारे अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी, नए परीक्षा नियंत्रक आएंगे, नए लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष आएंगे और योगी सरकार चाहती है कि सचिव को भी हटा दिया जाए। जो सचिव हैं ये काफ़ी विवादित हैं और विद्यार्थियों की भी मांग है कि सचिव को भी हटाया जाए। लिखा योगी सरकार की सत्ता में आने के बाद में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में सचिव व परीक्षा नियंत्रक बदला गया था। आयोग को संवैधानिक दर्जा मिलने के कारण अध्यक्ष व सदस्यों में किसी तरह का बदलाव नहीं हो पाया था। हालांकि इस बीच सपा शासनकाल में नियुक्ति के कई सदस्य सेवानिवृत्त हो चुके हैं और इसी माह के अंत में अध्यक्ष का कार्यकाल भी पूरा हो रहा है। यूपीपीएससी में इधर एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती पेपर लीक कांड उजागर होने के बाद परीक्षा नियंत्रक की गिरफ्तारी होने पर उन्हें निलंबित किया जा चुका है। नए परीक्षा नियंत्रक की खोज चल रही है। एसटीएफ की कार्रवाई से पीसीएस संघ खपा है। तो जब नया परीक्षा नियंत्रक आ जाएगा, नए लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष आ जाएंगे और नए सचिव आ जाएंगे, तब जो है लोक सेवा आयोग कायदे से काम करेगा, यानी कि जो परीक्षा कैलेंडर है और जो नई भर्तियां हैं तभी आएंगी। और अगर लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो इसमें जो प्रभात कुमार का नाम है, जो अपर बेसिक शिक्षा सचिव थे, उनका नाम सबसे आगे चल रहा है और बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि वही लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बन सकते हैं। इसके बाद में अगली सूचना है ITI के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा। लिखा है अब एक ही आवेदन से सरकारी और गैर सरकारी औद्योगिकी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ITI में प्रवेश होगा। दाखिले मेरिट के आधार पर होंगे। इस बार 20 जून से प्रवेश प्रक्रिया शुरू करने का खाका तैयार किया गया है, लेकिन इसकी औपचारिक घोषणा अभी नहीं हुई है। अभी तक निजी और सरकारी संस्थानों में प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों को अलग अलग आवेदन करने होते हैं। संयुक्त प्रवेश प्रक्रिया लागू होने से हर वर्ष दाखिले के लिए आवेदन करने वाले पाँच लाख से अधिक अभ्यर्थियों को फायदा होगा।
तो बहुत जल्द इसके आवेदन आ जाएंगे और जिन अभ्यर्थियों को ITI करना हो तो वो ITI कर सकते हैं। वैसे ITI कर लेना चाहिए कि रेलवे इत्यादि में बहुत सारी भर्तियां ITI के लिए आती हैं। प्राइवेट सेक्टर में भी ITI का काफ़ी ज़्यादा स्कोप होता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगी हो या ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।